CYSTORID syp four lab manufacturing, ये टोटली आयुर्वेदिक सिरप है। ये kidney ston, baledder ston और गुर्दे की पथरी के लिए स्पेशली बनाई गई है। ये टोटली आयुर्वेदिक है, जिसकी वजह से आपके जिस्म को या KIDNEY को कोई भी किस्म की हानि या परेशानी या नुकसान नहीं होगा। इसमें जितने भी तत्व मिलाए गए हैं और इंग्रेडिएंट है वो सारे के सारे आयुर्वेदिक है, जो आपके जिस्म पर कैसे एक्ट करते हैं और उसका असर क्या होता है मैं इस वीडियो के ज़रिए आपको बताऊंगा। इसमें जो है गोखरू मिलाया गया है। गोखरू जो है आपके पेशाब को साफ़ करता है। KIDNEY अगर KIDNEY में अगर स्टोन हो जाता है तो जिसकी वजह से पेशाब साफ़ नहीं होती है, प्रेशर नहीं आता है, तो ये KIDNEY के ज़र्रात को जो है टुकड़े करके बाहर निकालता है और पे, पेशाब के प्रेशर को जो है बढ़ा देता है। इसके अंदर पुनर्नवा भी मिलाया गया है। ये यूरिन इन्फेक्शन से बचाता है, पेशाब साफ़ नहीं होती है और KIDNEY में ब्लेडर में जमा हो जाती है तो ये इन्फेक्शन हो जाता है, जिसकी वजह से तकलीफ़ होना शुरू हो जाती है। पेशाब की इन्फेक्शन की वजह से दूसरी बीमारियां भी हो जाती है, तो ये इन्फेक्शन से जो है हमें बचाता है और ब्लेडर को और KIDNEY को साफ़ करता है। इसके अंदर जो तीसरी चीज़ है ये वरुणा है। ये गुर्दे की पथरी से इसके इलाज से लेकर पेशाब की सारी परेशानियां होती है। kidney ston साफ़ कर देता है और पेशाब को साफ़ कर देता है, जिसकी वजह से पेशाब साफ़ होती है और kidney ston जो है टुकड़े होकर बाहर निकलना शुरू हो जाता है। इसके अंदर पसाना भेदी भी मिलाया गया है। ये पेशाब बनाने में कुदरती मददगार होता है और पेशाब की मात्रा को जो है जिस्म में ज़्यादा बनाने में मदद करता है, जिसकी वजह से स्टोन में और ये स्टोन के में जो स्टोन की जो खासियत होती है उसमें मिल जाता है और उसमें मिलने के साथ जो है वो स्टोन को जो है कमज़ोर करता है और पेशाब के ज़रिए बाहर निकाल देता है। इसमें हरीति का भी मिलाया गया है। ये पेशाब को होने वाली बीमारियों में मददगार होता है। इससे बहुत सारी फ़ायदे भी है। इसकी तासीर ठंडी होती है, जिसकी वजह से pesab me jalan की जो होती है वो भी दूर हो जाती है। इसमें सतावरी भी मिलाया गया है। ये सतावरी जो है विटामिन ए से भरपूर होता है। ये कुदरती तौर पर पेशाब बनाने में मददगार होता है। ये यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन को दूर करता है और जितनी भी यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होते हैं उसको साफ़ करके जो है KIDNEY को और गुर्दों को और ब्लेड यूरिनरी ट्रैक्ट ब्लेडर को साफ़ करके जो है पेशाब को साफ़ बाहर निकालता है और kidney ston को टुकड़े करने में और बाहर निकालने में मदद करता है। आपको स्टोन जो है KIDNEY में जो स्टोन होते हैं वो कैल्शियम की मात्रा ज़्यादा बढ़ जाने की वजह से, जिसकी वजह से यूरिक एसिड बढ़ जाता है और दोनों भी आपस में मिल मिल जाते हैं और जो है यूरिन में और KIDNEY में ब्लेडर में जो है स्टोन बनना शुरू हो जाते हैं। अगर आप पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें तो ये बीमारी आपको नहीं होगी। अगर आपको हो गई है तो आपको जो चीज़ों का परहेज़ करना है, मछली, और जो प्रोटीन की चीज़ें हैं, मांस मांस से, मांस में, मांस हो गया, गोश्त हो गया, इसका इस्तेमाल ना करें और दूध का इस्तेमाल कम करें और दूध से बनी हुई चीज़ें जैसा चाइनीज़ घी, मक्खन, पनीर, पालक की भाजी और कैल्शियम की टेबलेट या कैल्शियम की सिरप, इसका इस्तेमाल कम कर दे, जिसके वजह से जो है स्टोन और बढ़ जाता है और ज़्यादा तकलीफ़ होना शुरू हो जाती है। आपको ये सिरप दिन में तीन बार दस दस एम एल पानी में मिला के लेना है और पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करना है। अगर आपको ये मालूमात और वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।